इस क्रिसमस रोहित शेट्टी पर Santa मेहरबान नहीं हुए। यानी रोहित शेट्टी और रणवीर सिंह की फिल्म cirkus क्रिसमस के दिन भी कोई कमाल नहीं कर सकी। कलेक्शन बता रही है कि दर्शकों को ये फिल्म निराश कर रही है। रोहित शेट्टी को हिंदी सिनेमा की कमर्शियल हिट मशीन के नाम से जाना जाता है। उनकी फिल्म को लोग बॉक्स ऑफिस पर पैसों की बारिश की गारंटी की तरह मानते हैं, लेकिन इस बार सुपरहिट फिल्म मेकर का जादू बॉक्स ऑफिस पर नहीं चला है। फ्राइडे को रिलीज हुई Ranveer Singh starrer cirkus box office पर कोई कमाल नहीं दिखा पा रही है। लंबा वीकेंड और फेस्टिव सीजन भी इसके लिए कोई अच्छी खबर नहीं ला सका। तो आइए जानते हैं कि फिल्म ने तीसरे दिन यानी संडे को कितना कलेक्शन किया है। cirkus की कमाई में संडे को हल्की ग्रोथ तो दिखी, लेकिन ये इतनी ज्यादा भी नहीं थी कि बड़ा बदलाव कहा जा सके। बॉक्स ऑफिस इंडिया की Website की माने तो इस फिल्म ने पहले और दूसरे दिन को मिलाकर 12.75 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। वहीं अब फिल्म ने तीसरे दिन संडे को 8 करोड़ रुपए की कमाई दर्ज कर दी, जिससे अब फिल्म का टोटल कलेक्शन 20 करोड़ 75 लाख रुपीस हो गया है। रोहित शेट्टी ने इस फिल्म को बनाने में काफी मेहनत तो की, लेकिन इतनी मेहनत और बड़ी स्टार कास्ट होने के बावजूद, बड़ा बजट होने के बावजूद भी फिल्म बनाने के बाद कमाल नहीं दिखा पा रही। दर्शकों से अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा जितना रोहित शेट्टी की पिछली कई फिल्मों को मिला। cirkus के तीन दिन का कलेक्शन काफी निराशाजनक रहा। बॉलीवुड को cirkus से काफी उम्मीदें थी, लेकिन फिल्म उम्मीद पर खड़ी ना हो सकी। और शायद इसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि cirkus का मुकाबला हॉलीवुड की अवतार 2 से हो रहा है। देखा जाए तो ये फिल्म सिनेमाघरों में रणवीर की cirkus को बड़ी चुनौती दे रही है।